प्रिय मित्रों, आज की कहानी उस राष्ट्र से है, उस देश से है, उस प्रदेश से है जो आज दुनिया का ह्यूमन राइट्स का चैंपियन बनता है। वो अपने आप को सुप्रीम अथॉरिटी समझता है और जो पूरी दुनिया के का साम्राज्य अपने नीचे समझता है, वह यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। 16 जून 1944 एक 14 साल का बच्चा जिसका नाम George Junius Stinney junior था, उसको मात्र 14 साल की उम्र पर Electrical chair में, चेयर पर बैठा दिया जाता है। एक पादरी को एग्री किया जाता है जो उनको क्रिश्चियनिटी के अनुसार उनको अंतिम संदेश दे, उसे बाइबल का ज्ञान दे, और वो भी एक ब्लैक पादरी से। यह ब्लैक पादरी उनको ज्ञान देता है। ज्ञान देने के बाद में एक बहुत बड़ी सी बाइबल जो वो बच्चा स्वयं उठा भी नहीं सकता, वो उसको दी जाती है, जिसके, जिसको वो छाती से लगा के दोनों हाथों से पकड़ करके जब Elictrical chair की तरफ जाता है तो उसकर, उसको अपने साथ ले जाता है। यह बाइबल इसलिए नहीं दी गई थी उसको कि यह कोई धार्मिक परंपरा थी, ये उसको इसलिए दी गई थी क्योंकि वह Elictrical chair पर बहुत छोटा पड़ता था। इलेक्ट्रिकल चेयर्स एडल्ट लोगों के लिए बनाई होती है, उनके साइज़ की बनाई होती है, और ये एक 14 साल का बच्चा था, जुवेनाइल डेलिक्वेंट था, वो बच्चा जिसको आप फांसी पे नहीं चढ़ा सकते। और ये किताब उसको इसलिए दी गई कि वो कुर्सी पर बैठ सके इसलिए उस बाइबल को उस कुर्सी की बैठने वाली जगह पर रखना था और फिर वो उस बाइबल के ऊपर स्वयं बैठ करके बैठता, जिससे कि वह चेयर में फिट आ जाता और जितने भी इलेक्ट्रोड्स और जो शरीर को बांधा जाता है मौत की तड़फन को रोकने के लिए, वो सब किया जा सके। इसलिए वो बाइबल उनको साथ दी जाती है और वो उसके बैठने से पहले चेयर पर उस बाइबल को रखा जाता है और उस बाइबल पर उसको बैठने के लिए कहा जाता है। सारे स्टेप्स वगैरह जो उस शरीर को बांधने के लिए होते हैं वो इस छोटे से बच्चे के लिए बहुत लूज हैं। किसी न किसी तरह से उसको बांधा जाता है और बांधने के बाद उससे उसकी अंतिम इच्छा भी पूछी जाती है, जिसका बड़ी मायूसी से वो बच्चा नो सर कह के जवाब देता है। उसके बाद उसके सिर पर इलेक्ट्रोड्स और चेहरे पर एक नकाब पहना दी जाती है, लेकिन यह नकाब उसके चेहरे से बहुत बड़ी है। और उसके थोड़ी देर बाद जब इशारा होता है तो एक व्यक्ति स्विच ऑन कर देता है। स्विच ऑन करने पर मरने से पहले एक लेखक ने कल्पना की कि उसने क्या सोचा होगा। उसने ये कल्पना दिखाई कि शायद उसने उस पूरे सीन को याद किया जो कुछ हुआ था। इस घटना का वर्णन यूं किया जाता है कि यह बच्चा अप, जो अपने माता-पिता के साथ में south carolina में रहता है और उसके पिता एक सौ फैक्ट्री में काम करते हैं और ये तीन भाई बहन हैं। एक इसका छोटा भाई है जो ग्यारह साल का है और एक छोटी बहन है जो सात साल की है।
मार्च में, मार्च के महीने 1944 में दो बच्चे जो लगभग इन्हीं की उम्र के हैं, वो अपने घर से साइकिल पर आते हैं और जंगल की तरफ जाते हैं। यह रहने की जगह सदर्न कैलिफोर्निया में जो थी, वह 1944 में दो हिस्सों में बांटी गई थी। एक हिस्सा जो रेल की पटरी के बाईं ओर था, वहाँ अंग्रेज लोग रहते थे और पटरी की दाईं ओर ब्लैक्स लोगों के घर हुआ करते थे। और ये रेलवे की पटरी ब्लैक्स और वाइट को डिवाइड करते थे। ऐसी ही परंपरा थी अमेरिका में उस वक्त। इस बच्चे को उस पटरी के आसपास वो बच्चियाँ दो मिलती हैं जो अपने घर से सुबह सुबह साइकिल्स पर फूल लेने के लिए जंगल में जाती हैं और ये इनसे पूछती भी हैं, इस बच्चे से पूछती हैं कि जंगल में फूल के पौधे कहाँ हैं, और ये उनको बता, बराबर बता देता है कि वहाँ वहाँ पे उसने कुछ फूल वाले पौधे देखे हैं। और वो लड़कियाँ साइकिल पर चढ़कर उस तरफ चली जाती हैं। ये लड़के के नाम थे बेटी जून जो 11 साल की थी और एम्मा थेम्स जो करीब 7 साल की थी। ये वहाँ चली जाती हैं और ये अपने खेलते हुए निकल जाते हैं स्कूल की तरफ, लेकिन ये लड़कियाँ वापस नहीं आती। जब ये लड़कियाँ घर वापस नहीं आती तो उनकी तलाश शुरू होती है। उनकी तलाश करने में, करने के लिए पहले जो लोकल लोग थे उन्होंने ढूंढा, उन्हें कहीं मिला नहीं। उसके बाद पुलिस को इन्फॉर्म किया जाता है। अलकोलू उस जगह का नाम था जहाँ इनके घर थे और जहाँ पे वो जंगल में गई थी, वहाँ पे उनको ढूँढने का प्रयास किया जाता है। और बाद में काफ़ी समय बाद वो दोनों लड़कियाँ एक डिच में, जंगल में, जिसमें पानी भी भरा हुआ था, दोनों मरी हुई स्थिति में पाई जाती हैं और उनके शरीर पे काफ़ी चोटें होती हैं। उनका पोस्टमार्टम करवाया जाता है। पोस्टमार्टम पे उनके शरीर पे चोटें नज़र आती हैं और वो रेप की संभावना भी डॉक्टर बताते हैं।
ये 23 जून को ये डेड बॉडीज मिल जाती हैं और सारे कार्रवाई ये सब पूरी करवाई जाती है पुलिस द्वारा। इसके बाद मार्च 24 को इसको शेरिफ के सामने पेश किया जाता है और ये बताया जाता है कि जॉर्ज जूनियस, जिसको कि पुलिस ने अरेस्ट कर दिया गया था और अपनी कस्टडी में रखा था, उसने ये कन्फेस कर लिया है कि उसी ने मर्डर किया है। अब उस मर्डर की कहानी भी देखिए आप। पहले वो छोटी लड़की को मारता है, चौदह साल का बच्चा, जिससे कि वो बड़ी ग्यारह साल की लड़की से रेप कर सके। तो पहले सात साल की बच्ची को मारता है और फिर ग्यारह साल की बच्ची को मार करके फिर उससे सेक्सुअल रेप करता है, फिर वापिस आता है बीस मिनट बाद दोबारा फिर उससे रेप करता है। ये चौदह साल का बच्चा। इस बात से किसी को भी इनकार नहीं होगा कि इस उम्र का बच्चा 10-15 मिनट की या 20 मिनट की दोबारा से सेक्सुअल एक्टिविटी करने में असमर्थ नहीं होता, समर्थ नहीं होता। लेकिन इस बात को माना जाता है। यह भी बताया जाता है कि उसने एक राइटिंग में पत्र दिया है, कन्फेशन दिया है पुलिस को। पुलिस के जो ऑफिसर जॉन्स्टन थे वो इसको इन्वेस्टिगेट कर रहे थे और उन्होंने इस बात को कहा कि इस बच्चे ने अपने कन्फेशन को उसे दिया है। अब उनकी ट्रायल शुरू होती है। 24 अप्रैल 1944 को ट्रायल के लिए उनको कोर्ट में पेश किया जाता है। इस पूरे पीरियड में जब उसको पकड़ा गया, इक्यासी दिन के करीब बीत जाते हैं, चलते हैं ट्रायल में और सारे, उसमें उसको सिर्फ अपने माँ-बाप से एक बार एक मौका मिलने के लिए दिया जाता है। उसको कोई वकील नहीं दिया जाता, न ही उसके पेरेंट्स वकील कर सकते हैं।
क्योंकि उस वक्त लिंचिंग की पूरी पूरी संभावनाएँ थी। अब आप समझे लिंचिंग क्या होता है। लिंचिंग यह होता है कि जब कुछ गोरे लोग किसी ब्लैक को पकड़ के जिस पे चोरी का या रेप का या मर्डर का किसी घृणित अपराध का शक हो तो उसको किसी भी लैंप पोस्ट के साथ में फांसी पे चढ़ा दिया जाता था। इसको लिंचिंग कहते थे। और पब्लिक अक्सर किसी भी ब्लैक पे शक होने पर इस तरह की लिंचिंग कर देती थी। तो उनके पेरेंट्स का, उनके ब्रदर्स का, सिस्टर का और उसको खुद को भी लिंचिंग का बहुत गवर्नमेंट को इसका भय था। इसलिए न तो उसके परिवार से कोई मिलने दिया जाता है, न ही उसके परिवार को इससे मिलने दिया जाता है। सिर्फ उस एक बार उसके फादर की मुलाकात पनिशमेंट देने के बाद में, डेथ सेंटेंस देने के बाद में करवाई जाती है, वो भी पुलिस कस्टडी के अंदर। इसको कोई सेल्फ डिफेंस के लिए वकील नहीं दिया जाता, नहीं वो वकील कर सकता है क्योंकि गरीब है, और दूसरे वकील तो सब वाइट होंगे तो कौन उसकी पैरवी करेगा। तो बिना पैरवी के ही उसको कोर्ट में पेश किया जाता है। पोस्टमार्टम एग्जामिनेशन डॉक्टर ने अपनी एविडेंस दी कोर्ट में आकर के कि यहाँ रेप की पॉसिबिलिटी हो सकती है और मृत्यु को कारण चोटों चोटें बताई गई, लेकिन उनका कोई क्रॉस एग्जामिनेशन नहीं किया गया क्योंकि कोई कौंसल था ही नहीं वहाँ पे, तो कौन सवाल पूछता। उसके उपरांत 1994 में ही जो जूरी बनाई गई थी वह ऑल वाइट थी, सब गोरे थे, उसमें कोई भी एक ब्लैक मेंबर जूरी में नहीं था। और जज जो थे उनका नाम फिलिप एच स्टोल था। और जूरी ने चार घंटे की मात्र सुनवाई में सुनवाई के बाद, यानी कि कोर्ट सिर्फ चार घंटे के लिए बैठा लगा और उसमें सारे चार्ज है, सारी जो कार्रवाई होती है वो कंप्लीट कर दी गई। और 10 मिनट में जूरी ने अपना फैसला दे दिया कि इस बच्चे को मौत की कार्रवाई, मौत की सज़ा दे दी जाए। और बाहर जो एक हज़ार अमेरिकन वाइट्स, जो एक हज़ार गोरे सजा को सुनने के लिए इकट्ठे हुए थे, उनके सामने जाकर के जाकर के और यह अनाउंस कर दिया गया कि इनको मृत्युदंड दे दिया गया है जज फिलिप एच स्टोल द्वारा। और उनको जो है सजा भी दे दी गई 16 जून को 1944 में। सो मार्च में इंसिडेंट हुआ, जल्दी जल्दी सब कुछ करके जून 16 को उनको execution भी कर दिया जाता है और मात्र दो दिन पहले 14 को उनके फादर को उनसे मिलने दिया जाता है। काफ़ी लोगों ने क्लेमेसी की डिमांड की, लेकिन क्लेमेसी को भी रिजेक्ट कर दिया जाता है और फाइनली उनको फांसी पे चढ़ा दिया जाता है। अब इसमें सबसे बड़ी बात यह आती है कि 16 जून 1944 साढ़े सात बजे जब उस बच्चे को Elictrical chair पे बैठाया गया, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की गवर्नमेंट ने एक बहुत बड़ा अपराध किया दो कारणों से। एक, दुनिया भर में जुवेनाइल डेलिक्वेंट्स को कोई फांसी की नहीं देता। जुवेनाइल की उम्र आप अलग-अलग तय कर सकते हैं, लेकिन उनको फांसी की सज़ा आप नहीं दे सकते। एक और चौदह साल का बच्चा निश्चित रूप से एक जुवेनल ऑफेंडर के रूप में आता है। दूसरा, कोई एविडेंस नहीं है, मात्र एविडेंस है एक पेपर पर कुछ लिखा हुआ जो न किसी के साइन सिग्नेचर है उस पर, कौन लिखने वाला ये भी उसमें नहीं है, मात्र जिसको पुलिस कहती है कि ये इसका कन्फेशन है, वह अनसाइंड पेपर, अनवेरीफाइड पेपर किसी भी जुडिशियल या नॉन जुडिशियल ऑफिस ऑफिस के बिना काउंटर साइन के, बिना किसी बहस के, बिना किसी डिफेंस काउंसिल के, बिना किसी क्रॉस एग्जामिनेशन के, बिना किसी ओरल एविडेंस के खुद उस विक्टिम की, और फिर उसमें क्रॉस, किसी भी जो प्रावधान कानूनी होते हैं उन सबको नज़रअंदाज करते हुए बाहर खड़ी एक हज़ार गोरे लोगों की भीड़ की शांति के, के, के खुश करने के लिए जज साहब उसको Elictrical chair की सज़ा सुना देते हैं। ऐसा मुझे एनालिसिस पर प्रतीत होता है। और दूसरी, जो ब्लैक्स के प्रति एक घृणित भावना उनके उनके मन में थी, जो सबके लिए थी, हमारे लिए भी थी, dogs and Indians are not allowed, उन सब भावनाओं को देखते हुए इस घृणित अपराध को पूरे दुनिया को निंदा आज भी करनी चाहिए और इसका चर्चा भी करना चाहिए। और ऐसा हुआ भी। 2004 में, चार में जॉर्ज फ्रीसन, जो एक लोकल हिस्टोरियन थे अल्कोलू के, उन्होंने इसके ऊपर रिसर्च करना शुरू किया, यानी कि करीब करीब सत्तर साल बाद। और एक वकील कैलिफोर्निया के जिनका नाम स्टीव मैकेंजी था और दूसरे मैट बर्गस थे, और उनके अलावा एक और अटर्नी रे ब्राउन और जेम्स मून ने, जिन्होंने भी इसमें काफ़ी सहायता की, उन्होंने एक पिटीशन डाला civil rights and restorative justice project के अंतर्गत। कहाँ पे डाला उन्होंने? North East Eastern University School of Law के द्वारा, जो यूनिवर्सिटी स्कूल था उसके द्वारा डाला गया, North Eastern University School of Law की तरफ से एक एमिकस ब्रीफ डाला गया 2014 में। बोले प्रोसेस स्टार्ट की उन्होंने 2004 में, 2014 में कोर्ट में एक एमिकस ब्रीफ डाला गया। फियरसन जो थे, जो प्रो बोनो लॉयर थे, उन्होंने रिलीफ के लिए कहा कि इनको पार्डन दिया जाए मृत व्यक्ति को। मैकेंजी एंड वर्गीस ने अपने दो और साथियों के साथ में और स्टिनी फैमिली के तरफ से एक मोशन फाइल किया ट्रायल के लिए 25 अक्टूबर 2013 को।
उन्होंने केस को रीओपन की घोषणा की, रिक्वेस्ट की और शायद कन्विक्टेड बच्चे के लिए न्याय की प्रार्थना की। उन्होंने कहा कि ये बहुत बड़ा पाप हुआ है, ये गलत था और कोर्ट जो है इसको एग्जामिन करे और एग्जोनरेट करे उस क्राइम के लिए जो 1944 में हुआ था। और उन्होंने कारण।